रोहतांग पास को बाईपास करने के लिए मनाली लेह हाईवे पर टनल के निर्मान का स्वपन मानेनिय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी के नेतरत में भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट को उचितम प्राथमिक्ता देने से साकार हो पाया है टनल का निर्मान दिवंगत प्रधान मंत्री एवं भारत रतन श्री अटल बिहारी बाजपाई के इतर कमलोंगारा दो हजार दो में अपरोच रोट के शिलानास के साथ आरब हुआ था टनल के कारे में 587 मीटर लंबे सेरी नाले के रूप में एक कठिन समस्या सामने आई इसमें 8000 लीटर प्रती मिनट के बहाओ से पानी ने टनल के कारे में बाधा डाली ये समस्या अपने आप में विश्व की एक अनूठी चिनोती साबित हुई जिसको नवीन तम टेकनलोजी और आधोनिक उपकरणों से दूर किया गया समय पर कारे पूरा करने के लिए 3000 श्रमिक तथा बियारों के 650 कर्वियों ने एक जुठ होकर तीन शिफ्टों में कारे किया हिमाचल प्रदेश के लद्दाख और जम्मु कश्मीर से जोडने वाली मनाली को लेश से जोडने वाली रोहतांग टनल अब अटल टनल के नाम से जानी जाएगा 9 किलो मीटर लंबी 10.5 मीटर चौड़ी पाइलेन टनल में नवीनतम सेफ्टी एवं सेकुरिटी उपकरण लगाई गये है कनल में हर 250 मीटर पर CCTV कैमरा, 150 मीटर पर टेलिफोन, 60 मीटर पर फायर हाइडरेन्ट हर किलो मीटर पर एएर कॉलिटी मोनिटरिंग सिस्टम, पब्लिक एड्रेस सिस्टम, आटोमेटड लाइटिंग, वेंटिलेशन और फायर फाइटिंग सुविधाएं उपकलब्द है ये सभी उपकरण सेंट्रल कंट्रोल भूम से सकाडा द्वारा संचालित किये जाते हैं कनल के नीचे विशेश रूप से किसी भी आपात स्थिती में जात्यों को सही सलामत निकालिये के लिए एग्रेस्ट कनल का गावधान किया गया है स्थानिये लोगों के लिए जहां ये नई जीवन रेखा आम जनता की यातरा आसान करेगी वहीं सशस्तर बलों को भी इससे दूर दराज सीमावर्ती शित्रों में पहुशना सहच होगा माननिये प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी के विजन के अनुरूप ये टनल सामरिक मजबूती एवं हिमाचल प्रदेश और लग्दाफ के लोगों के सरवांगीन विकास के लिए एक महतपून कदम सावित होगा इससे लोगों के चेहरों पर प्रसनता की मुस्कान सहच ही देखी जा सकती है अडल तनल रोहतां को माननिये प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी द्वारा राष्ट को समर्पित किया जा रहा है